दोस्तों, आप जो माल बनाते हो जैसे dish wash, hand wash, liquid detergent, car shampoo, car polish वगैरह, उसमें क्या आप जानते हो कि उसकी ज़िंदगी यानी लाइफ और परफॉर्मेंस किन बातों पर निर्भर है कि वो कम से कम जितना आप चाहते हो उतनी उसकी लाइफ भी हो, परफॉर्मेंस भी हो। उसको आप इस बात पे निर्भर है कि उसमें कोई वायरस, बैक्टीरिया, फंगस इस तरह की चीज़ें तो डेवलप नहीं हो रही जो उस चीज़ों को खा जाएं। उससे बचाने के लिए आप उसमें डालते हो प्रिजर्वेटिव। लेकिन क्या आपको पता है कि प्रिजर्वेटिव कौन सा किस प्रोडक्ट में डलना चाहिए, किस आधार पे उसे चुनना चाहिए कि भाई किस में हमें कौन सा प्रिजर्वेटिव काम करेगा, कौन सा नहीं करेगा। अगर इस सब की जानकारी आप चाहते हो तो आज आप इस video को देखते रहिए अंत तक। और मैं हूं सचिन कुमार और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Chemical Sirji। दोस्तों, जो नए हैं वो कृपया सब्सक्राइब कर लो और जो पुराने लोग हैं वो कम से कम बेल आइकन दबा लो ताकि जो भी मेरी नई video आएगी वो आप तक तुरंत पहुंचे। दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग प्रिजर्वेटिव यूज कर रहे हैं और बहुत से कुछ हैं जो कुछ नहीं भी कर रहे हैं। लेकिन क्या आप जानते हो कि प्रिजर्वेटिव जो है, जो आपके प्रोडक्ट में आपने डाला है, वो कितना तो काम करेगा? अगर काम नहीं करेगा तो क्यों नहीं करेगा? उस प्रोडक्ट में किस हिसाब से आपको प्रिजर्वेटिव चुनना चाहिए? तो ये सब अगर आज जानना है आप, तो आज आप इस video को पूरा देखो। मैं आपको यकीन दिला रहा हूं कि अगर आपने ये video पूरा देख लिया तो आपको प्रिजर्वेटिव के बारे में तो कोई दिक्कत कभी नहीं आएगी ज़िंदगी में। इन्हीं प्रोडक्ट्स में नहीं, और प्रोडक्ट्स में भी आप चुनने के लिए आपकी जो है एक समझ विकसित हो जाएगी कि भाई प्रिजर्वेटिव चुनने का आधार क्या होता है। अच्छा दोस्तों, अगर आपने प्रिजर्वेटिव नहीं डाला या आपका प्रिजर्वेटिव काम नहीं कर रहा है प्रोडक्ट में, तो कौन-कौन सी समस्या आती है आपके प्रोडक्ट में? आपने बहुत सारे लोगों ने ये प्रॉब्लम झेली है, तो आप आज ये नोट कर लो कि ये ये प्रॉब्लम्स का एक कारण ये भी है और बहुत बड़ा कारण है। कौन-कौन सा? सबसे पहला, viscosity कम हो जाना। आपका प्रोडक्ट जो पतला हो जाता है उसमें कहीं ना कहीं बैक्टीरिया का भी बहुत बड़ा रोल है कि आज तो बढ़िया बनाया था, तीन चार दिन बाद पतला हो गया जी। ये जो समस्या है ना लोगों की, इसके लिए आप इसे ढूंढें कि आपके प्रोडक्ट में प्रिजर्वेटिव की कमी होगी। एक कारण ये है, सबसे बहुत बड़ा कारण है ये, बाकी और फॉर्मुलेशन के हिसाब से, लेकिन ये बहुत बड़ा कारण है। रंग उड़ गया, बैक्टीरिया काम कर रहा है। स्मेल खराब हो गई, गंदी सी स्मेल आने लगी, बैक्टीरिया डेवलप हो रहा है। या बहुत से प्रोडक्ट्स में कई बार दोस्तों, आप मैंने एक दो ने कमेंट में भी लिखा है कि किसी के प्रोडक्ट में गैस सी बन जाती है, ढक्कन खोला एकदम आवाज आती है बप, बैक्टीरिया काम कर रहा है। इन सब के लिए आपको प्रिजर्वेटिव जरूर डालना पड़ेगा। पीएच बदल रही है, एक कारण बैक्टीरिया डेवलपमेंट है, आप देखो कि प्रोडक्ट में बैक्टीरिया आ रहा है। तो सबसे पहले ये देखते हैं भाई प्रिजर्वेटिव जब हम चुनते हैं कि हमारे किस प्रोडक्ट में प्रिजर्वेटिव डलना चाहिए तो उसके लिए हम क्या-क्या चीज़ हमें दिमाग में रखनी चाहिए। सबसे पहली जो जरूरी, सबसे ज़रूरी जो बात है वो है हमें ये ज़रूर देखना चाहिए कि जो प्रिजर्वेटिव हम डालने जा रहे हैं क्या वो हमारे उस पीएच पर काम करेगा जिस पीएच के हिसाब से आपने प्रोडक्ट बनाया है। मान लो सात आठ नौ दस जो भी पीएच आपने रखी है कि क्या वो उस पीएच पर काम करेगा, तो ये से कहते हैं पीएच स्टेबिलिटी भी, क्या वो उस पीएच पर स्टेबल है। उसके बाद आती है थर्मल स्टेबिलिटी कि वो कितने टेम्परेचर तक काम करेगा। बहुत सी जगह टेम्परेचर का रोल होता है कि भाई अब गर्मी में टेम्परेचर ज़्यादा हो गया तो आपने प्रिजर्वेटिव तो मिला रखा, क्या वो काम करेगा। liquid detergent में गर्म पानी में कपड़े धोने लगते हैं, क्या वो उस गर्म पानी में काम करेगा। तो ये सब दो चीज़। तीसरी चीज़, किस किस प्रकार के बैक्टीरिया, फंगस, मोल्ड, यीस्ट और जितनी भी तरह के माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उन पर क्या वो काम करेगा, इसको बोलते हैं स्पेक्ट्रम, कि कितने स्पेक्ट्रम पर वो काम करेगा। जैसे आपने शब्द सुना होगा ब्रॉड स्पेक्ट्रम। ब्रॉड स्पेक्ट्रम का मतलब है कि ज़्यादातर जितनी तरह के इस तरह के बैक्टीरिया हैं इन पर ये प्रिजर्वेटिव काम करेगा। तो ये तीन मेन कंडीशन होती हैं जो देखनी पड़ती हैं कि भाई प्रिजर्वेटिव हमारे काम प्रोडक्ट में काम कर पाएगा कि नहीं कर पाएगा। अब जैसे दोस्तों बड़ी कंपनियां जो होती हैं ना, वो तो प्रिजर्वेटिव का टेस्ट करती हैं, इसको हाफ साइकिल टेस्ट कहते हैं कि हाफ लाइफ कितने दिन बाद उस प्रिजर्वेटिव की आ रही है उस कंडीशन में जिस कंडीशन में हमारा प्रोडक्ट बनाया गया। अब लेकिन हमारे पास तो उस तरह की टेस्ट सुविधा है नहीं, तो हम क्या करेंगे भाई, हम तो जितना एक्सपीरियंस से और जितना हमें कंपनी की जो टेक्निकल डेटा शीट्स होती हैं कि इस प्रिजर्वेटिव को कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं उस हिसाब से हम सेलेक्ट कर लेंगे। लेकिन सेलेक्ट करने के लिए हमें ये नॉलेज होनी चाहिए कि हम किस किस बेसिस पे सेलेक्ट करेंगे। तो आइए अब आप देखते हैं कि जो कॉमन यूज होने वाले प्रिजर्वेटिव हैं जो आप लोग सब यूज करते हो और, और जो भी बाकी जो आजकल नए नए प्रिजर्वेटिव चल रहे हैं कि वो किस किस तरह से कितनी कितनी कंडीशंस हैं उनकी, और फिर मैं आपको बताऊंगा इसमें कि भाई आप जो है अपने प्रोडक्ट में कौन कौन सा कैसे कैसे यूज कर सकते हो। तो सबसे पहला क्या है दोस्तों, सोडियम बेंजोएट। सब जानते हैं, सब यूज करते हैं। लेकिन सोडियम बेंजोएट के बारे में ये नहीं पता ज़्यादातर लोगों को कि भाई ये किस पीएच पर काम करता है, उसका ध्यान ही नहीं रखते। सोडियम बेंजोएट ज़्यादा से ज़्यादा पाँच की पीएच तक काम करता है, तीन से लेके पाँच तक के बीच में उसका बेस्ट एक्शन आता है, उससे ऊपर उसकी बहुत कम क्षमता रह जाती है। अब ये मेरी लाइन सुनते ही आपको समझ में आ गया होगा कि आपको डाउट आ गया होगा कि भाई अब ये सोडियम बेंजोएट तो बहुत चीज़ों में यूज़ कर रहे हैं। जी हाँ, बिल्कुल गलत यूज़ कर रहे हैं। पाँच से ऊपर के जितने भी प्रोडक्ट हैं, जितनी पीएच अगर रखी है तो उनमें सोडियम बेंजोएट कोई काम नहीं करेगा।
पाँच तक करेगा, पाँच से ऊपर जितना बढ़ते जाओगे कम हो जाएगा। अगर आपको ज़्यादा ही यूज करना है तो फिर उसकी क्वांटिटी बढ़ानी पड़ेगी, लेकिन तब भी वो उतना काम नहीं करेगा। उससे अगला एक बिल्कुल कॉमन जो यूज़ करते हैं लोग, वो करते हैं फॉर्मेल्डिहाइड। फॉर्मेल्डिहाइड भी जो है दोस्तों वो आपके छः से आठ डिग्री पीएच तक में काम करता है, तीस डिग्री तक काम करता है, तीस पैंतीस डिग्री तक, थोड़ा जो चालीस तक भी काम कर जाएगा। लेकिन उसके साथ समस्या क्या है कि भाई उसके अंदर एक स्मेल आती है, वो आपको सबको पता ही है। तो जहाँ जहाँ जो प्रोडक्ट ऐसे हैं जहाँ हमें स्मेल का काम है वहाँ फॉर्मेल्डिहाइड नहीं यूज़ हो सकता। फॉर्मेल्डिहाइड कह लो, फॉर्मेलिन कह लो, फॉर्मेलिन भी उसका डाइल्यूट सॉल्यूशन ही होता है फॉर्मेल्डिहाइड का, उसे फॉर्मेलिन कह देते हैं। बीस पच्चीस परसेंट का सॉल्यूशन होता है वो, लेकिन स्मेल बहुत तेज़ होती है इसकी। तो जितने भी आपके जो सस्ते प्रोडक्ट हैं, चीप प्रोडक्ट्स हैं, जहां पर स्मेल का कोई काम नहीं है, इंडस्ट्रियल कोई प्रोडक्ट है या कुछ है, उस तरह में आप फॉर्मेल्डिहाइड यूज कर सकते हो। अब हमने दो की बात कर ली, सोडियम बेंजोएट और फॉर्मेल्डिहाइड। अब जो है जो और आजकल के नए नए आ गए हैं उसकी बात कर लेते हैं। उसमें सबसे पहला है जी वो C M I T, M I T type के प्रिजर्वेटिव, Chloro methyl isothiazolinone लिनोन, और इसी तरह से MIT, उसमें क्लोरो नहीं है, methyl isothiazolinon. ये जो है दोस्तों ये प्रिजर्वेटिव हैं जो आपके तीन से लेके आठ पीएच तक काम करेंगे। इनकी डोज बहुत कम लगेगी, point zero, zero point five percent तक मैक्सिमम इनकी डोज लगेगी। लेकिन इनके साथ समस्या ये है कि इनकी जो टेम्परेचर स्टेबिलिटी है वो कम है, ये सिर्फ चालीस डिग्री तक स्टेबल रहेंगे, फोर्टी डिग्रीज तक ये सही काम करेंगे, उसके ऊपर जाने में इनकी एफिशिएंसी कम होती चली। अब इसमें भी दोस्तों CMIT जो है वो तो सिर्फ चालीस पचास डिग्री तक काम करेगा, लेकिन जो MIT है वो अस्सी डिग्री तक काम कर जाता है। तो इसलिए आपने देखा होगा कि जो आजकल कुछ प्रिजर्वेटिव आ रहे हैं, कैथोन वगैरह, ये सब ये मिक्सचर में आते हैं, C M I T, M I T, या जैसे आपको पता भी होगा, मैंने भी बताया एक दो बार कि भी थ्री इज टू वन की रेशो में इन्हें मिलाते हैं। तो इसीलिए मिलाते हैं कि जिससे टेम्परेचर की भी वो स्पेक्ट्रम पूरा हो जाए। भाई अस्सी डिग्री तक काम करना शुरू हो गया, जो इसकी रेंज थी CMIT आठ साढ़े आठ तक काम करता है, MIT नाइन तक काम करता है, तो ये अब नाइन तक का प्रिजर्वेटिव हो गया, थ्री से लेके नाइन तक। तो इसलिए एक ये कॉम्बिनेशन बन गया जो आजकल बहुत चल रहा है, बहुत अच्छा यूज हो रहा है। इसके बाद एक अगला आता है बेंज आइसोथियाजिलिनोन, BIT जिसे कहते हैं। इसके साथ क्या एडवांटेज आया, जब ये देखा भी C M I T, M I T में तो टेम्परेचर की दिक्कत रहती है, तो ये जो है ना ये एक सौ पचास डिग्री तक स्टेबल रहता है, अब आप ये समझ लो कि देखो मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूं, ये 150 डिग्री तक स्टेबल रहता है। आप जो लॉन्ड्री डिटर्जेंट बनाते हो उसमें कई बार गर्म पानी भी यूज करते हैं घर में लोग कपड़े धोने के लिए, तो आपको इस तरह से सोच के चल अपना प्रिजर्वेटिव सेलेक्ट करना पड़ेगा कि भाई मेरे को अगर टेम्परेचर ज़्यादा तक भी मेरा प्रोडक्ट चलना चाहिए तो वहां पर आपको ये BIT लगाना चाहिए। इस तरह से ये जो सेलेक्ट करोगे आप इन कंडीशंस को देखते हुए तो कभी गलती नहीं करोगे। या कई बार होता है कि भी कोई आपकी फॉर्मुलेशन ऐसी है, उस फॉर्मुलेशन को ही हीट करना है। अब मान लो आपने C M I T M I T डाल लिया और फॉर्मुलेशन को आपने हीट कर लिया तो वो तो सब खत्म हो जाएगा, कोई प्रिजर्वेशन काम नहीं करेगा। तो इस तरह से इन चीज़ों को आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि भी प्रिजर्वेटिव हमें कौन सा चूज करना। और BIT में एक सबसे बड़ा और क्या एडवांटेज है, ये 4 से लेके 12 पीएच तक काम करता है। अब आपको ये समझ में आने लगी होगी कि भी liquid detergent के लिए सबसे बढ़िया प्रिजर्वेटिव कौन सा है, लेकिन अभी आगे की और भी सुन लो, पूरा वीडियो देखना, स्किप मत करना, आपको सब चीज़ें समझ में आ जाएंगी। अब इससे अगला जो प्रिजर्वेटिव है वो है ग्लूट्रेल्डिहाइड। ये फॉर्मेल्डिहाइड ग्रुप का प्रिजर्वेटिव है, लेकिन ग्लूट्रेल्डिहाइड में क्या एडवांटेज मिलता है, एक तो अगर आपके फॉर्मुलेशन में हाई सॉल्ट्स हैं तो उसके लिए बेस्ट, बहुत सूटेबल है, ये हाई सॉल्ट कंसंट्रेशन से ख़राब नहीं होता, 50-60 डिग्री तक स्टेबल रहता है, कोई दिक्कत नहीं आती। लेकिन इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, इसमें क्या जितने भी फॉर्मेल्डिहाइड बेस्ड वाले होंगे, अगर आप लॉन्ड्री डिटर्जेंट में एंजाइम मिलाते हो, भाई दो तरह के लॉन्ड्री डिटर्जेंट हैं, एक एंजाइम वाले हैं, एक बिना एंजाइम वाले, लेकिन अगर आप एंजाइम मिलाते हो तो ये नहीं लगेगा, क्योंकि इसका जो मोड ऑफ एक्शन है वो इस तरह से है कि ये प्रोटीन को हिट करता है और एंजाइम्स में प्रोटीन होता है, तो आपके एंजाइम्स को ही खा जाएगा ये। तो समझते हो ना कि किस तरह से प्रिजर्वेटिव का ध्यान रखना। फिर एक आता है ब्रोनोपोल, वो पहले बहुत यूज होता था, आजकल बहुत कम हो गया वो यूज होना। उसकी भी जो पीएच रेंज है वो 8 के करीब तक है, और उसकी लेकिन क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा लगानी पड़ती थी, उसका मोड ऑफ एक्शन भी स्लो है। तो दोस्तों ये इस तरह से मेन मेन कुछ हैं। फिर आगे आता है जैसे मिथाइल पैराबेन, वो बहुत आप लोग यूज़ करते हो। प्रोपाइल पैराबेन है, उसे भी बहुत लोग यूज़ करते हैं। फिर एक है इसमें फिनॉक्सी इथेनॉल, वो बहुत चलता था, पहले चलता था। ये सब इनका क्या है कि ये अलग-अलग पीएच रेंज और अलग-अलग टेम्परेचर पे काम करते हैं। अब जैसे मिथाइल पैराबेन है और प्रोपाइल पैराबेन है, ये भी 3 से 8 पीएच तक में काम करते हैं। फिर इनके साथ ये कि भी गर्म पानी में घोलो या फिर आईपीए में घोलो, फिर उसके बाद इन्हें मिलाओ, इनकी परसेंटेज भी 1% तक आपको जानी पड़ेगी।
और ये जो मिथाइल पैराबेन आप लोग यूज़ करते हो ना, ये methyl paraben plus propyl paraben, इन दोनों का कॉम्बिनेशन ही यूज़ होना चाहिए। मिथाइल पैराबेन दो से तीन पार्ट, प्रोपाइल पैराबेन एक पार्ट, इस तरह से इसका मिक्सचर बनाओ, इसे डालो तो ये सारे जितने तरह के बैक्टीरिया हैं उनको कवर कर लेगा। इसी तरह से जो फिनॉक्सी इथेनॉल है वो भी एक परसेंट तक जानी पड़ेगी, वो तीन से दस पीएच तक काम करता है और वो 85 डिग्री तक उसकी थर्मल स्टेबिलिटी है। तो आप इस तरह से इसमें से सेलेक्ट कर सकते हो। अब अब जो मेन बात आती है दोस्तों कि हम अपने प्रोडक्ट में क्या-क्या मिलाएं, किस तरह से मिलाएं, उसकी बात करते हैं। वन बाय वन प्रोडक्ट शुरू करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं डिश वॉश की। देखो डिश वॉश में अगर आप पीएच रख रहे हो पाँच छः के आसपास, पाँच तक भी रख रहे हो तो आप सोडियम बेंजोएट मिला सकते हो, थोड़ा बहुत काम कर देगा, लेकिन आपको उसकी क्वांटिटी बहुत ज़्यादा रखनी पड़ेगी, डेढ़ दो परसेंट तक, और फिर भी उतनी इफेक्टिवनेस आएगी नहीं। तो सस्ते में ही यूज़ करना चाहते हो तो आप जो है मिथाइल पैराबेन यूज़ कर सकते हो। कहीं ऐसी जगह है जो इंडस्ट्रियल इंडस्ट्रियल में जा रहा है आपका, जहां आपको स्मेल की कोई चिंता नहीं है, फॉर्मेल्डिहाइड कर सकते हो, मैं ये नहीं कह रहा करना चाहिए, लेकिन आप अगर ये C M I T M I T वाला ही कर लो तो आपकी डोजिंग उसमें काफ़ी कम हो जाएगी और कॉस्ट मुझे लगता है वहाँ तक वो बराबर हो जाती है। तो इस तरह से आपको डिश वॉश में भी ये यूज़ करना चाहिए। जिनकी ये समस्या है कि डिश वॉश चार पाँच दिन बाद पतला हो गया, वो तो एक बार इसको करके ज़रूर देख लो। अगर आप प्रिजर्वेटिव नहीं मिलाते हो तो प्रिजर्वेटिव ज़रूर मिला लो। अभी आखिर में बता दूंगा प्रिजर्वेटिव मिलाना भी कैसे है, उसको भी ढूंढने के लिए देखते रहना पूरा वीडियो, क्योंकि ऐसा भी नहीं है प्रिजर्वेटिव कभी भी डाल दो, उसका भी एक ढंग है कि आपका प्रोडक्ट किस तरह से सूटेबल प्रिजर्व हो जाए। अब आते हैं दोस्तों hand wash पे, क्योंकि देखो सबसे बढ़िया सबसे ट्रिकी प्रोडक्ट मैं hand wash मानता हूँ, क्योंकि वही है जो ज़्यादातर हाथों पे लगना है। भाई डिश वॉश से तो बर्तन धोने, लॉन्ड्री डिटर्जेंट से कपड़े धोने, आजकल मशीन से कपड़े धोने, लेकिन hand wash तो हाथ पे ही लगना है और बार बार यूज़ होना है। तो hand wash के लिए एक तो दोस्तों बढ़िया प्रिजर्वेटिव चल रहा है डी एम डी एम हाइडेंटोइन। ये D M D M hydantoin जो है हाइडेंटोइन ग्रुप का एक प्रिजर्वेटिव है, बहुत अच्छा काम करता है, डोज बहुत कम लगती है, तीन से लेके दस तक काम करता है। अब आप अपना कहीं भी hand wash बना लेना, टेम्परेचर स्टेबिलिटी अच्छी है। और जिन प्रोडक्ट्स में आपने एक से ज़्यादा सरफेक्टेंट मिला रखे हैं, दो तीन तरह के सरफेक्टेंट मिला रखे हैं, नॉन आयनिक, आयनिक, इस तरह से कई सारे, उनमें बहुत बढ़िया काम करेगा। डोज भी ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट फाइव परसेंट तक लगानी पड़ेगी। आप इसे ट्राई कर लेना hand wash में। दूसरा, दूसरा एक है नियोलोन एम एक्स पी, ये कंपनी के ब्रांड है, ड्यूपॉन्ट का होगा शायद, ये मुझे एग्जैक्टली ध्यान नहीं है, आप एक बार देख लेना। ये भी दो से तीन से दस तक काम करता है। ये क्या है, ये, ये जो है नियो, नियोलोन एम एक्स पी, ये कॉम्बिनेशन है।
इसमें मिथाइल पैराबेन भी है, प्रोपाइल पैराबेन भी है, MIT भी है, और जो आपका ये फिनॉक्सीइथेनॉल भी है। तो ये इस तरह से इन्होंने एक ब्लेंड बनाया हुआ है, ये ब्लेंड है Preservatives का, जिसमें क्या है कि टेम्परेचर स्टेबिलिटी भी आ गई, पीएच स्टेबिलिटी भी आ गई, और जितने बैक्टीरिया टाइप है उनको भी कवर कर लेता है। तो hand wash के लिए आप इन दो में से आपको यूज़ कर सकते हो, आपको मिले। कॉस्टिंग आप एक बार अपने हिसाब से देख लो, जो मैं डोज बता रहा हूँ ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट फाइव परसेंट तक लगनी है, मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा कॉस्टिंग में कोई फ़र्क आएगा। ये लगाओगे आप तो आपके प्रोडक्ट बढ़िया प्रिजर्व रहेंगे। अब बात करते हैं कार वॉश की। कार वॉश तो मैं जहाँ तक समझता हूँ सेम प्रोडक्ट समझता हूँ मैं, जैसे डिश वॉश है। तो जो डिश वॉश में आप लगा रहे हो मिथाइल पैराबेन, प्रोपाइल पैराबेन, वो सब लगा लो, या फिर आप ये C M I T, M I T लगा लो। क्यों चक्कर में पड़ रहे हो कि हर प्रोडक्ट के लिए अलग अलग थोड़ी रखोगे, तो इस तरह से आप इसमें भी ये यूज़ कर सकते हो। car polish, car polish जो है वो भी एक एमल्शन का ही प्रोडक्ट होता है, सिलिकॉन एमल्शन ज़्यादातर डलते हैं उसमें, लेकिन उसमें भी viscosity क्योंकि देते हो आप लोग कार्बोपोल से या एक्रेलिक पॉलीमर से, सिंथेटिक थिकनर से, तो उसमें भी ज़रूरी है प्रिजर्वेटिव डालना। जहाँ कहीं स्मेल का चक्कर नहीं है, सस्ती polish है, फॉर्मेल्डिहाइड ही डाल दो, और अगर है दिक्कत तो C M I T, M I T डाल दो, ये बढ़िया काम कर जाएगा, क्योंकि ये सब प्रोडक्ट हुए हैं जहाँ टेम्परेचर का कोई इशू नहीं है। अब बात आती है दोस्तों liquid detergent की। liquid detergent सबसे ट्रिकी प्रोडक्ट है प्रिजर्वेटिव के मामले में, क्योंकि liquid detergent में एक तो पीएच हाई है, जैसे ही हाई पीएच पे आप जाओगे बहुत सारे प्रिजर्वेटिव हैं जो कम हो जाते हैं। दूसरा इशू आता है एंजाइम का, कि एंजाइम्स क्योंकि प्रोटीन बेस्ड हैं तो इसमें वो प्रिजर्वेटिव कोई काम नहीं करेगा जो प्रोटीन को हिट करके प्रिजर्वेशन देता है, जैसे फॉर्मेल्डिहाइड टाइप वाले। तो liquid detergent जहां पर भी आप यूज कर रहे हो उसमें C M I T, M I T और B I T, B I T जरूर कॉम्बिनेशन में होना चाहिए, क्योंकि वो एक तो पीएच को भी बढ़ा रहा है, टेम्परेचर स्टेबिलिटी भी दे रहा है। तो आप इसका जो मिक्सचर है वो आप जरूर यूज करो, उससे ये बढ़िया प्रिजर्व हो जाएगा। जहां एंजाइम नहीं है उसमें ग्लूटरएल्डिहाइड एल्डिहाइड डाल लो, या आपके प्रोडक्ट्स में नमक ज़्यादा है तो ग्लूटरएल्डिहाइड एल्डिहाइड डाल लो, ये बढ़िया काम करेगा। लेकिन जहाँ एंजाइम है वहाँ फॉर्मेल्डिहाइड बेस्ड मत डालना, वहाँ पर ये B I T, M I T, C M I T इस तरह की ही डालना, इन्हीं का कॉम्बिनेशन डालना आप, बी I T ज़रूर हो उसमें, तो आपका बढ़िया प्रिजर्वेशन हो जाएगा। अब दोस्तों बात एक और कर लेते हैं कि भाई प्रिजर्वेशन होता कैसे है, प्रिजर्वेटिव डालना कब है हमें। भाई कुछ लोग करते हैं कि आपने सब कुछ बना लिया, आज बनाया था, रात को बनाया, फिर उसके बाद सुबह तक उसे स्टेबल किया, फिर उसके बाद उसमें डाला आपने प्रिजर्वेटिव परफ्यूम के साथ या परफ्यूम से पहले, बिल्कुल लास्ट में। ये गलत है।
भाई जब आपने आज बनाया और जैसे ही आपने जो आपका सबसे बड़ा जो सोर्स है बैक्टीरिया का वो पानी है, आपने पानी उसमें डाला है, पानी से बैक्टीरिया डेवलपमेंट शुरू हो गया। उसके बाद आप जब प्रिजर्वेटिव डालोगे उसमें तो कुछ प्रिजर्वेटिव तो वहीं ख़त्म हो गया उसको लड़ने में। दूसरा, जब बैक्टीरिया उसमें एक बार डेवलप हो गए तो आपकी वो परफॉर्मेंस आने की नहीं उसकी। तो प्रिजर्वेटिव डालने का तरीका सबसे अच्छा जो होता है कि प्रिजर्वेटिव सबसे शुरू से ही डालना जाना चाहिए। अब उसमें क्या है, जब जो भी आप पानी डाल रहे हो अपने प्रोडक्ट में, उस पानी में ही मिला दो पहले इसको, आधा कम से कम मिला दो और वो पानी उसमें यूज करो। पानी जब आप यूज करोगे तो आपका प्रिजर्वेशन शुरू से ही शुरू हो गया, आपने टाइम ही नहीं दिया बैक्टीरिया को डेवलप होने का, तो आपका माल बहुत बढ़िया प्रिजर्व रहेगा, पूरी लाइफ तक जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आनी। एक और जो जिनके माल पतले हो जाते हैं कि जी चार दिन पाँच दिन बाद पतला हो गया, अभी तो बनाया था वो पतला हो रहा है, उसके लिए आप जो है सबसे ज़रूरी चीज़ अपनी जो भी ड्रम वेसल जिसमें भी बना रहे हो, जब भी माल बनाओ एक बार उसे अच्छे से धो लो, कोई सा भी प्रिजर्वेटिव डाल के धो लो, उसके बाद उसमें माल बनाओ और उसके बाद उसको प्रिजर्वेशन इसमें डालते रहो। जिस तरह से मैंने बताया सौ में से नब्बे केस में रुक जाएगी ये पतले होने की समस्या। होता क्या है भाई, हमने आज माल बनाया, उसके बाद हमने माल तो निकाल दिया, ड्रम रख दिया, अब वो खाली रखा है ड्रम, उसकी जितनी भी लेयर है उस लेयर में भी तो बैक्टीरिया डेवलप हो रहे हैं, फिर आपने उसी में पानी डाला, केमिकल डाला, अपना माल बना लिया, वो बैक्टीरिया उसमें आ गए। ये नहीं करना है, ये सबसे बड़ी कमी है। आप उसे अच्छी तरह से एक बार स्टरलाइज कर लो, जैसे कहते हैं कि भाई उसमें आप ज़्यादा आपको कॉस्ट लग रही है, आप फॉर्मेल्डिहाइड का पानी लो थोड़ा सा, उससे धो लो उस ड्रम को, धूप में रख दो थोड़ी देर, स्मेल भी निकल जाएगी। बिल्कुल डाइल्यूट सॉल्यूशन लेना फॉर्मेल्डिहाइड का, उस हिसाब से आप अपना माल उसके बाद बनाओ, आपकी समस्या जहाँ तक मैं समझता हूँ बहुत कम हो जाएगी। तो दोस्तों आज हमने जान लिया कि भाई प्रिजर्वेटिव का क्या-क्या रोल है, कैसे हम सेलेक्ट कर सकते हैं प्रिजर्वेटिव। इस तरह से आप यूज़ करो प्रिजर्वेटिव, तो जो आप पैसा प्रिजर्वेटिव में लगा रहे हो वो सही काम आएगा, आपकी प्रोडक्ट की लाइफ बढ़िया बनेगी। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो सब्सक्राइब कर लो अगर नए हो, और पुराने हो तो बेल आइकन दबा लो कम से कम, ताकि आपको नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगी कि भाई कोई नई वीडियो आई है। तो देखते रहिए मेरा चैनल। Thank you.